नमस्कार दोस्तों, मैं रोहन शर्मा स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish and Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहां पर बात करने वाले हैं एक बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण टॉपिक पर। जी हां, आप सभी को काफी ज्यादा अच्छा लगेगा ये जान करके कि 30 सालों बाद एक बहुत ही ज्यादा दुर्लभ संयोग यहां पर बन रहा है और इस दुर्लभ संयोग की वजह से आप सभी को काफी ज्यादा फायदा होने वाला है। जी हां, ग्रहों और नक्षत्रों की चाल के हिसाब से अगर देख लिया जाए तो ऐसा मौका बार-बार देखने को नहीं मिलता और 30 साल बाद ये मौका मिल रहा है। और इत्तेफाक देखिए कि 30 तारीख को ही ये मौका आपको सभी को देखने को मिल रहा है। जी हाँ, थर्टीएथ ऑफ May 2022 को एक ऐसा दुर्लभ संयोग यहाँ पर बन रहा है जो कि आप सभी के लिए काफी ज्यादा मददगार होने वाला है। क्या-क्या होने वाला है देखिए, सबसे पहले Shani Jayanti का दिन है। Shani Jayanti अपने आप में एक बहुत ही बड़ा दिन होता है। शनिदेव का यहां पर जन्म हुआ था। दूसरा यहां पर अमावस्या का दिन है और उसमें भी खास बात, क्योंकि सोमवार का दिन है, Somvati Amavasya का दिन है। Somvati Amavasya और Shani Jayanti का साथ में मिल जाना एक अद्भुत संयोग है। और उसी के साथ साथ इसी दिन में वट सावित्री व्रत का भी आ जाना, ये इस संयोग को और भी ज्यादा खास बना देता है। काफी सारे लोगों को शायद वट सावित्री व्रत के बारे में नहीं पता होगा, काफी लोगों को Shani Jayanti के बारे में नहीं पता हो शायद, तो मैं आज यहां पर एक्सप्लेन करता हूं। Shani Jayanti बहुत ही ज्यादा बड़ा दिन माना जाता है और शनि के प्रकोप से बचने के लिए तो इस दिन की गई पूजा काफी ज्यादा मददगार रहती है। लोग तो मौका ढूंढते हैं कि कब इतना अद्भुत दिन आए और हम इस दिन पूजा करें और हमारे ऊपर से शनि की दृष्टि को, शनि की काली दृष्टि को यहां से हटा दें। साथ ही साथ Somvati Amavasya अपने आप में एक पवित्र दिन है और ये दिन जो है वो काफी सारी परेशानियों से आपको मुक्ति दिलाता है, पितृदोषों से आपको मुक्ति दिलाता है और आपके पापों से आपको मुक्ति दिलाता है और पुण्यों की तरफ जाने का रास्ता खोलता है। तो इसीलिए Somvati Amavasya अपने आप में एक अद्भुत दिन है। वट सावित्री व्रत, वट सावित्री व्रत एक ऐसा व्रत है जिसमें सुहागिनें जो शादीशुदा महिलाएं होती हैं वो अपने पति के लिए और अपने परिवार के लिए ये व्रत रखती है ताकि उनकी आयु अच्छी हो, उनकी सेहत में कोई दिक्कत कोई परेशानी ना हो और घर की समस्याएं दूर हो जाएं, घर की समस्याओं से छुटकारा मिले। तो इसीलिए ये बहुत ही ज़्यादा खास समय यहाँ पर बन रहा है और इस सोमवार के दिन में थर्टीएथ ऑफ मई को ये अद्भुत संयोग आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा मददगार रहने वाला है।
वैसे तो शुरुआत जो है वो 29 तारीख से ही हो जाएगी, रविवार के दिन से ही हो जाएगी, बट वैदिक शास्त्रों में कहा गया है कि उगते हुए सूरज के समय जो तिथि चलती है उसी को हम मान्य करते हैं, इसीलिए यहाँ पर 30 तारीख को ही अमावस्या को यहाँ पर माना जाएगा और अमावस्या की धूप भी जो है वो आप 30 तारीख को ही लगाएंगे और सुबह सुबह 10 बजे से लेकर के 12:30 बजे तक के बीच में अमावस्या की धूप लगा दीजिएगा, काफी अच्छा संयोग रहेगा। दान पुण्य जो भी आपको करने हैं वो भी आपको सुबह सुबह ही करने हैं, ये बात ध्यान रखिएगा, क्योंकि अमावस्या 4 बजे तक रहेगी, उसके बाद तिथि चेंज हो जाएगी। बट यहाँ पर 4 बजे से पहले पहले किए गए दान पुण्य आप सभी को काफी ज्यादा फायदा यहाँ पर देने वाले हैं। क्या क्या करना है, कैसे कैसे करना है, वो सारी चीजें मैं आप सभी को बता रहा हूं, प्लीज नोट कर लीजिएगा और ध्यान रखिए ऐसे मौके बार बार नहीं आते, इसलिए इस मौके को हाथ से जाने मत दीजिएगा। सबसे पहले सुहागिन महिलाओं के लिए बता देता हूं, वट सावित्री व्रत के लिए आपको बरगद के पेड़ की पूजा करनी होती है। बरगद के पेड़ पर जाकर के कच्चा दूध चढ़ाना होता है, लच्छा चढ़ाना होता है, कुमकुम चढ़ाना होता है, रोली चढ़ानी होती है, हल्दी चढ़ानी होती है और साथ ही साथ वहां पर बैठ करके वट सावित्री व्रत की कथा पढ़नी होती है और पूजा करनी होती है। इससे आपको बहुत अच्छा फायदा यहाँ पर देखने को मिलता है। पति पत्नी के संबंध मजबूत होते हैं, घर की परेशानियां दूर होती हैं, बच्चों के स्वास्थ्य अच्छे रहते हैं और कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं आती। तो ये आप सभी को करना है, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। आज के इस दिन में पति और पत्नी मिलकर के जोड़े से तुलसी की पूजा कर लेते हैं तो वो ये तो बहुत ही ज्यादा अच्छा योग यहां पर बन जाएगा। जी हां, आज के दिन में अगर पति पत्नी मिलकर के तुलसी की पूजा कर लें, तुलसी के पौधे की पूजा कर लें, तो ये बहुत ही अच्छा अद्भुत संयोग बनता है। साथ ही साथ पति और पत्नी जोड़े से मिलके मिलकर के भगवान शिव और पार्वती की पूजा कर लें तो रिश्तों में साड़ी की सारी कड़वाहट जो होती है वो खत्म हो जाती है और रिश्ते मजबूत बनते हैं और लंबे समय तक चलते रहते हैं। तो अगर आप सभी को भी अपने रिश्तों को मजबूत करना है तो प्लीज ये उपाय जरूर करिएगा, आपको बहुत अच्छा फायदा यहां पर देखने को मिलेगा। अगर घर में बहुत ज्यादा परेशानियां हैं, शनि की ढैया चल रही है, शनि की साढ़े साती चल रही है, शनि के प्रकोप से काफी ज्यादा परेशान हैं, शनिदेव आपकी कुंडली में बहुत अच्छे नहीं विराजमान हैं, तो ये सबसे ज्यादा अच्छा मौका है। शनिदेव को प्रसन्न कर लीजिए और उनसे आशीर्वाद प्राप्त कर लीजिए ताकि आपको इस परेशानी से मुक्ति मिल जाए और आपका काम आसानी से बनने लग जाए। Shani Jayanti पर और Somvati Amavasya के दिन शनिदेव को प्रसन्न करने के लिए आपको क्या-क्या काम करना पड़ेगा, इसको आप नोट कर लीजिए। अगर आप अपने घर पर शनिदेव की प्रतिमा स्थापित करना चाहते हैं तो मेक श्योर कि आप नीचे लाल कपड़ा बिछाएंगे आसन में, उसके ऊपर काला कपड़ा बिछाएंगे, उसके ऊपर शनिदेव की प्रतिमा स्थापित करिएगा तो आपको अच्छा फल मिलेगा। शनिदेव की पूजा करने के लिए आप काले उड़द का इस्तेमाल जरूर करिएगा, काले उड़द उन्हें अर्पित जरूर करिएगा, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा।
अगर आपके घर के आसपास शमी का पौधा है तो शमी के पौधे पर भी काले उड़द थोड़े से अर्पित कर दीजिएगा और सरसों के तेल का दिया जरूर लगाइएगा और एक काला कपड़ा शमी के पौधे पर चढ़ा दीजिएगा आज के दिन, ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा रिजल्ट देगा। इन केस घर में शनि की मूर्ति नहीं स्थापित करनी है तो आप क्या कर सकते हैं वो भी आप नोट कर लीजिए प्लीज़। अगर आपके घर के आसपास शनिदेव का कोई मंदिर है तो प्लीज़ वहां पर आज के दिन जाइएगा और साथ ही साथ सरसों के तेल का दिया जरूर लगाइएगा। काला कपड़ा और उसके साथ साथ काले उड़द वहां पर अर्पित कर दीजिएगा, वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। इससे आपको बहुत अच्छे परिणाम देखने को मिलेंगे, आपकी सारी जीवन की परेशानियां समाप्त हो जाएंगी और आपके सारे काम यहाँ पर बनने लगेंगे। साथ ही साथ शनिदेव को प्रसन्न करने के लिए आज के दिन अपनी माताजी की थोड़ी सी सेवा कर लीजिएगा। अपने माताजी के पांवों को अगर आप दबा दें आज के दिन तो इससे भी आपको बहुत अच्छा पुण्य मिलेगा और अपनी माताजी से जितना आशीर्वाद ले सकते हैं आज के दिन जरूर लीजिएगा, आपको बहुत बहुत फायदा यहां पर देखने को मिलेगा। तो आज के दिन अपनी माताजी को कहिएगा कि वो आपके ऊपर गुस्सा बिल्कुल भी ना करे और आपको अच्छी अच्छी बातें बोलें, अच्छी अच्छी ब्लेसिंग्स दें, तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। साथ ही साथ आज के दिन में अगर आप शिव चालीसा और दुर्गा चालीसा का पाठ कर लेते हैं तो उससे भी आपको बहुत अच्छे फायदे यहां पर देखने को मिलेंगे। अब बात कर लेते हैं यहां पर पितृदोष से अगर मुक्ति पानी है, काल सर्प दोष से अगर मुक्ति पानी है तो क्या करना चाहिए। क्योंकि देखिए यहां पर शनि अमावस्या के Shani Jayanti के साथ साथ Somvati Amavasya भी है और Somvati Amavasya के दिन अगर पीपल की पूजा कर ली जाए तो उससे तो बड़ा फायदा कहीं मिल ही नहीं सकता। इसीलिए आपको क्या करना है, सुबह सुबह पीपल की पूजा जरूर करनी है। पीपल के पेड़ पर कच्चा दूध अर्पित करना है, तांबे के लोटे में जल भरकर पीपल को अर्पित करना है और साथ ही साथ आपको पीपल की परिक्रमा करनी है। कम से कम तीन बार आप परिक्रमा जरूर करिएगा, इससे आपको बहुत अच्छा फायदा मिलेगा। और साउथ डायरेक्शन में, दक्षिण दिशा में तांबे का एक लोटा लेकर के जल जरूर अर्पित करिएगा और अपने पितरों को याद करिएगा और पितरों को नमन करिएगा और उनकी इच्छाओं को पूरा करिएगा, वो आपके लिए अच्छा रहेगा। साथ ही साथ आज के दिन क्या करना है, पीपल के पेड़ पर, आज के दिन मतलब कि तीस तारीख की बात कर रहा हूं मैं, थर्टियथ मई को आपको क्या करना है, पीपल के पेड़ पर आटे और चीनी को मिला के थोड़ा सा भून करके हल्का सा ब्राउन कर करके वहां पर बिछा दीजिएगा, इससे आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। इसके अलावा आपको क्या करना है, आज के दिन में इस विशेषकर काले उड़द आप पीपल के पेड़ पर जरूर चढ़ाइएगा, उससे भी आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। साथ ही साथ आपको एक बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण चीज करनी है, शाम के समय पे पीपल के पेड़ पर घी का दिया जरूर लगाइएगा और सुबह के समय में पीपल के पेड़ पर सरसों के तेल का दिया जरूर लगाइएगा। इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा, आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट यहां पर देखने को मिलेगा। सारे तरफ से मौका है, हर तरह की परेशानियां खत्म कर सकते हैं। Shani Jayanti के दिन पे, Somvati Amavasya के दिन पे, वट सावित्री के व्रत के त्योहार पर आप सभी इस दिन को और भी ज्यादा अच्छा यहां पर बना सकते हैं। जैसे मैंने कहा, 30 साल बाद ये एक अद्भुत संयोग देखने को मिल रहा है और 30 मई को ही एक अद्भुत संयोग यहाँ पर देखने को मिल रहा है। ये एक बहुत अच्छी बात है और बहुत ही अच्छा संयोग यहाँ पर हमारे सामने उपस्थित है। तो मौके का फायदा उठाना है, टाइम खराब नहीं करना है और मुसीबतों को दूर करना है, परेशानियों को दूर करना है और अपने दिन को, अपने जीवन को, अपने लाइफ को, अपने परिवार को अच्छा करने की कोशिश जरूर करनी है। उम्मीद करता हूं कि वीडियो अच्छा लगेगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, बेल आइकन पे जरूर से क्लिक करिएगा। इसके अलावा कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहां पर कर सकूं। धन्यवाद।